मेरे प्रिय भाइयों एवं बहनों, बीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में सदगुरु कबीर साहब जी की परंपरा में सदगुरु अभिलाष साहेब एक ऐसा महान प्रातिभ नाम आता है जो ज्ञान, वैराग्य, त्याग, ध्यान, साधना, अंतर्मुखता, स्वरूप स्थिति और आत्मसंयम की महामूर्ति थे। सदगुरु अभिलाष साहेब जी ने सदगुरु कबीर साहब जी की मौलिक रचना bijak पर तो अनेक ढंग से टीका व्याख्या लिखा ही है। उसके अलावा उन्होंने पारख सिद्धांत के कबीर पंथ के अनेक महापुरुषों पर भी काम किया, साथ-साथ वैदिक साहित्य पर भी उन्होंने अद्वितीय काम किया है। वेदों पर आपने वेद क्या कहते हैं पुस्तक लिखा है, जो एक मोटी पुस्तक है। महाभारत पर महाभारत मीमांसा, गीता पर गीतासार, योग दर्शन पर योग दर्शन परख भाष्य, चीन के एक महान संत लाओत्जे पर उन्होंने संत लाओत्जे क्या कहते हैं, स्वामी शंकराचार्य पर शंकराचार्य क्या कहते हैं, रामायण पर रामायण रहस्य और तथागत बुद्ध की वाणी पर उन्होंने लिखा है तथागत बुद्ध क्या कहते हैं। इस प्रकार से आपके लगभग 140 ग्रंथ हैं, जिसमें काव्यात्मक और गद्यात्मक दोनों हैं। आपने अपने पूरे जीवन में देश और विदेश में भ्रमण करके सदगुरु कबीर साहब जी का अद्वितीय निर्णय ज्ञान, अंधविश्वास रहित जो साफ स्पष्ट मानवतावादी विचार है, उसका लोगों में उपदेश देते रहे। आपकी काव्यात्मक जो पुस्तकें हैं वह भी लोगों का बड़ा हित कर रही है, जो मुख्य रूप से चार हैं। प्रथम है वैराग्य संजीवनी, इसे आपने अल्पायु में ही बनाया था, जो बहुत ही मार्मिक है। दूसरी है हृदय के गीत और तीसरी है भजनावली और अंतिम छोटी पुस्तिका चौथी है आदेश प्रभा। तो भजनावली जो है वो भजन है, उनमें बड़े मार्मिक भजन हैं, भक्ति ज्ञान बोध रस से भरे हुए पद हैं वे। आप इनको मनन करेंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आइए इसी पुस्तक में से एक भजन श्रवण करते हैं gaziyabad के रहने वाले gajraj singh bhati जी के द्वारा। आप इसको श्रवण करें।
bhajan bin नर तन खोय दियो रे, bhajan bin नर तन खोय दियो रे। पशु पक्षी सम जग सुख भोग्यो, पशु पक्षी सम जग सुख भोग्यो, उत्तम तन धरी कहा कियो रे, उत्तम तन धरी कहा कियो रे, भजन बिन नर तन खोए दियो रे। खाए सोए कर उमर बितायो, खाए सोए कर उमर बितायो, नहीं कछु धर्म को बीज बियो रे, नहीं कछु धर्म को बीज बियो रे, भजन बिन नर तन खोए दियो रे। धन कुटुंब घर में ममता करी, धन कुटुंब घर में ममता करी, परमारथ पथ भूल गियो रे, परमारथ पथ भूल गियो रे, भजन बिन नर तन खोए दियो रे। कह अभिलाष आस तज जग की, कह अभिलाष आस तज जग की, पुनि पुनि दुखमय जन्म लियो रे, पुनि पुनि दुखमय जन्म लियो रे, भजन बिन नर तन खोए दियो रे, भजन बिन नर तन खोए दियो रे। बोलो सदगुरुदेव की जय।